आप सभी लोगों ने हाल ही में एक खबर सुनी होगी कि जो आपके पहलवान हैं सुशील कुमार, आप देखते हैं कि हमारे देश के गौरव भी हैं, आदर्श भी हैं, और आप जानते हैं कि हमारे देश के लिए कई इन्होंने मेडल भी जीते हुए हैं। और अगर आप लोग पहलवानी करते हैं या इस क्षेत्र से जुड़े हुए हैं तो आप में से अधिकतर लोग इन्हें अपना आदर्श भी मानते होंगे। इन पर हत्या का आरोप लगाया गया है। देखिए, अभी इनकी गिरफ्तारी नहीं हुई, फरार चल रहे हैं। और आप सभी लोगों को मालूम भी होगा कि जब कोई घटना घटती है तो आरोपी, यानी कि आप कह सकते हैं कि आरोप तो कई लोगों पर लगाए जाते हैं, लेकिन आप बाद में देखते हैं कि न्यायालय में सब कुछ होने के बाद कई लोगों को एक तरह से हत्या, जो भी इस तरह के आरोप होते हैं उनसे निर्दोष कर दिया जाता है कि इन्होंने कोई गलती नहीं की हुई। समझ रहे हैं आप लोग? तो ये तो आने वाला समय बताएगा कि इनका उसमें हाथ था भी या नहीं था, क्या था, ठीक है। लेकिन आप समझिए कि अगर ये सच है और आरोप साबित हो जाता है तो आप वही कहानी याद कर सकते हैं, वही स्टोरी कि अपने हाथों से अपने पैरों पर कुल्हाड़ी पटकना, इसे ही कहते हैं। क्योंकि आप जानते हैं कि एक सफल करियर रहा है इनका और हत्या का आरोप साबित हो जाता है तो आप समझिए कि एक तरह से क्या हाल होगा इनके करियर का, वाट लग जाएगी एक तरह से। समझ रहे हैं आप लोग? तो चलिए इनका एक हम लोग सामान्य जानकारी इनके बारे में देख लेते हैं। ये सबसे पहले आप देखिए इनकी फोटो है, पिक्चर है, ठीक है। इनके पूरे नाम की बात करें हम लोग तो सुशील कुमार सोलंकी इनका पूरा नाम है। इनके जन्म की बात करें तो आप सभी लोगों को मालूम होना चाहिए कि 26 मई सन 1983 में इनका जन्म होता है। और इनके गांव की अगर बात करें हम लोग तो गांव बापरौला, ये दिल्ली के पास है, दिल्ली के बाहर है थोड़ा गांव इनका, ठीक है, जहां इनका जन्म होता है। इनके पिताजी की अगर हम लोग बात करें तो दीवान सिंह जो बस चालक थे, इनके पिता थे। और माता का नाम बात करें तो कमला देवी इनकी माता है। और पत्नी की इन्होंने 2011 में शादी की और सावी कुमार से, ठीक है। और इनके अगर करियर की हम लोग बात करें व्यवसाय की, तो ये आप सभी जानते हैं कि ये पहलवानी के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं। और कोच की बात करें, यानी कि एक तरह से आप गुरु कह लीजिए, तो महाबली सतपाल इनके गुरु हैं, ठीक है। और आप देखेंगे कि सबसे पहले अगर इन्हें बात करें कि कहाँ सफलता मिली, तो आप देखेंगे कि सन 1998 की बात है कि फ्री स्टाइल रेसलिंग में शुरुआत करने पर उनकी पहली सफलता उन्हें मिली, जब उन्होंने वर्ल्ड कैडेट गेम्स में उनकी वेट कैटेगरी में गोल्ड मेडल जीता, ठीक है। फिर आप देखेंगे सन 2000 में इन्होंने एशियन जूनियर रेसलिंग चैंपियनशिप में उन्होंने गोल्ड मेडल जीता। अगर हम लोग और भी इनके पदक रिकॉर्ड की बात करें जिसके कारण ये चर्चा में रहते हैं और जिसके कारण आप लोग इन्हें अपना आदर्श मानते हैं और देश इन पर गौरवान्वित करता है, एक तरह से इन पर आप समझिए कि सभी को नाज था, सुशील कुमार के पदक की अगर बात करें तो आप देखेंगे जो सन 2003 में आपके जो लंदन में कॉमनवेल्थ चैंपियनशिप हुआ था तो इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था 60 किलोग्राम में, ठीक है। फिर आप देखेंगे सन 2003 की ही बात है कि जो आपके नई दिल्ली एशियाई चैंपियनशिप हुए थे नई दिल्ली में, उसमें इन्होंने कांस्य पदक जीता था 60 किलोग्राम वर्ग में। फिर आप देखेंगे सन 2004 की 2005 की बात है, जब आपने देखा होगा कि केपटाउन कॉमनवेल्थ चैंपियनशिप हुए, केपटाउन में आपके जो कॉमनवेल्थ चैंपियनशिप हुए थे, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता 66 किलोग्राम वर्ग में। फिर आप देखेंगे सन 2000 में भी इन्होंने गोल्ड मेडल जीता और जो आप देखते हैं कि लंदन में कॉमनवेल्थ चैंपियनशिप हुआ था। फिर उसके बाद आप देखेंगे कि सन 2007 में ही जो किर्गिस्तान में आपके एशियन चैंपियनशिप हुए थे ना, उसमें इन्होंने सिल्वर जीता। और आप सभी जानते हैं कि सिल्वर, कांस्य, गोल्ड ये तीनों पदक दिए जाते हैं, ठीक है। फिर आप देखेंगे सन 2008 की बात है और आप जानते हैं कि बीजिंग में जो ओलंपिक हुए थे उसमें इन्होंने कांस्य पदक जीता था 66 किलोग्राम में। फिर आप देखेंगे सन 2008 की ही बात है कि जो जाजू द्वीप पर एशियाई चैंपियनशिप हुए थे उसमें भी इन्होंने कांस्य पदक जीता था 66 किलोग्राम वर्ग में। उसके बाद आप लोग देखेंगे कि सन 2009 आता है और जो आपके जलंधर कॉमनवेल्थ, जलंधर में आपके कॉमनवेल्थ चैंपियनशिप हुए थे ना, उसमें इन्होंने गोल्ड मेडल जीता 66 किलोग्राम वर्ग में। फिर आप देखेंगे सन 2010 की बात है कि जब नई दिल्ली में एशियाई चैंपियनशिप हुए तब भी इन्होंने गोल्ड मेडल जीता 66 किलोग्राम में। आप देखेंगे सन 2010 की बात है कि मास्को में विश्व चैंपियनशिप होते हैं तब भी ये गोल्ड मेडल जीते हैं 66 किलोग्राम में। फिर आप देखेंगे सन 2010 में भी इन्हें गोल्ड मेडल मिला 66 किलोग्राम में, जब दिल्ली में आपके राष्ट्रमंडल खेल होते हैं। और आप देखेंगे सन 2014 की बात है कि जो ग्लासगो में आपका इसमें भी इन्होंने फ्री स्टाइल में गोल्ड मेडल जीता था। तो आप समझ सकते हैं कि ये कितना अच्छा करियर रहा है, सफल करियर रहा है। और मैं इसलिए हमेशा कहता हूं, आप समझिए कि अपने आप को इस तरह से साफ रखते रहिए कि कहीं एक मतलब भूल से भी कोई आप सोचिए कि एक आप पर कोई उंगली ना उठ जाए। आप खुद सोच के देखिए, इतना सफल करियर होने के बाद अगर ये इस हत्या का आरोप साबित हो जाता है तो क्या जिंदगी बन जाएगी। अभी तक जो भी सम्मान, जो भी कमाया हुआ है, सब एक तरह से तबाह हो जाएगा।
तो इसीलिए कहता हूं कि फूंक फूंक के वो कदम रखने चाहिए। अगर इन्हें हम लोग बात करें, इन्हें मिले अभी तक पुरस्कारों की बात करें तो आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि सन 2005 में इन्हें अर्जुन अवार्ड मिला था और आप देखेंगे राजीव गांधी खेल रत्न भी इन्हें मिला है ज्वाइंट में। और आप सभी को मालूम होगा कि भारत का सर्वोच्च खेल सम्मान है आपका राजीव गांधी खेल रत्न, ठीक है। और सन 2011 में आप देखेंगे पद्मश्री मिला था। सन 2008 में बीजिंग ओलंपिक्स में ब्रॉन्ज मेडल जीतने के लिए कि एक तरह से इसी चक्कर में, ठीक है। फिर आप देखेंगे रेलवे मंत्रालय की चीफ टिकटिंग इंस्पेक्टर द्वारा असिस्टेंट कमर्शियल मैनेजर के रूप में प्रमोशन और 5 मिलियन का नगद पुरस्कार भी मिला हुआ था। फिर आप देखेंगे 5 मिलियन का हरियाणा सरकार द्वारा नगद पुरस्कार भी इन्हें मिला था। फिर आप देखेंगे 5 मिलियन का स्टील मंत्रालय द्वारा नगद पुरस्कार मिला था। फिर आप देखेंगे RK global द्वारा इन्हें 5 लाख का नगद पुरस्कार मिला। फिर आप देखेंगे 1 मिलियन का महाराष्ट्र सरकार द्वारा भी इन्हें नगद पुरस्कार मिला था। क्योंकि आप जब देखते हैं कि आप किसी क्षेत्र में अच्छे से अपनी पीठ पेट बना लेते हैं तो आप लोगों को हर कोई मदद करता है। और इसीलिए आप देखते हैं कि कहीं हमारा कभी कोई गोल्ड मेडल जीत के आता है तो हर सरकारें, हर लोग उनकी मदद भी करते हैं, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे कि इन्हें 1 मिलियन का MTNL द्वारा नगद पुरस्कार मिला और सन 2010 में वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतने के बाद, ठीक है। 1 मिलियन का रेलवे मंत्रालय द्वारा भी इन्हें नगद पुरस्कार और प्रमोशन दिया गया था। फिर आप देखेंगे 1 मिलियन का sports authority of India Bharat सरकार के द्वारा भी इन्हें पुरस्कार मिला था और 1 मिलियन का दिल्ली सरकार की ओर से नगद पुरस्कार मिला और सन 2012 में लंदन ओलंपिक्स में सिल्वर मेडल जीतने के बाद, ठीक है। फिर आप देखेंगे 20 मिलियन का दिल्ली सरकार की ओर से भी इन्हें मदद, एक तरह से आपके ये पुरस्कार दिया गया था और 15 मिलियन का हरियाणा सरकार की ओर से भी पुरस्कार दिया गया था। और फिर आप देखेंगे 5 मिलियन का भारतीय रेलवे की ओर से भी इन्हें नगद पुरस्कार मिला और हरियाणा सरकार द्वारा रेसलिंग अकेडमी के लिए सोनीपत में जमीन भी दी गई थी। और आप देखेंगे 1 मिलियन का ONGC की ओर से भी इन्हें पुरस्कार मिला। आप इनसे ये सीख सकते हैं, क्या सीख सकते हैं कि आप सफल होते हैं तब हर कोई आपके साथ जुड़ने की चाह रखता भी है। अब आप सोचिए, जब से इन पर हत्या का आरोप लगा हुआ है तब से किसी ने इनका पक्ष नहीं लिया हुआ है। तो अपने आप को हर समय संभाल के रखिए एक तरह से, ठीक है। तो इनकी यही सफल कहानी भी है।
और अच्छा भी किया इन्होंने देखिए अपने क्षेत्र में। लेकिन अभी ये हुआ है, इससे इनके ज़िंदगी पर दाग लग जाए, ये गलत है, ठीक है। तो मुझे लगा क्योंकि काफ़ी खबर में थे तो इनके बारे में एक सामान्य जानकारी हमें रखनी भी चाहिए। कई बार इस तरह की आपकी परीक्षाओं में भी क्वेश्चंस आ जाते हैं और कई लोग इन्हें आदर्श मानते थे या फिर मानते हैं, या फिर आप लोग इस फील्ड को चुन रहे हैं, तब भी आप लोगों को मालूम तो होना चाहिए, ठीक है।